एक किंग जो गे है अपनी वाइफ के साथ अपने फ्रेंड को सोने किलिए कहता है यह सब कॉम्प्लिकेट हो गया क्योग है किंग अपने फ्रेंड से प्यार करता था और इसके बाद लव, बिट्रेयल और रिवेंज इसके एक टेल स्टार्ड होती है हेलो फ्रेंट्स आज मैं आपको अफ्रोजन फ्लावर ए 2008 की एक कोरियन रोमेंटिक ड्रामा मूवी एक्स्पेंट करने वाला हूँ अगर आपको वीडिया अच्छा लगता है तो प्लीज इसे लाइक कर दीजेगा अब बिना कसी तरीके स्टार्ट करते है मूवी स्टार्ट होते हमें बताया जाता है कि एक किंग छोटे लड़के को ट्रेंड करता था ये बड़े होकर हमेशे उसे गाड़ करते थे ये उसके लिए कुछ भी कर सकते है किंग का बच्पन में एक फ्रेंड बना जिसका नाम था हॉंग हॉंग को उसने ट्रेंड किया इन दोनों में अच्छी फ्रेंडशिप बनी ये एक साथ म्यूजिक बचा दे थे सब कुछ चीजे एक साथ कर दे थे अब इसके बाद ये दोरों बड़े हो चुके हैं इनके बैलेस का एक आदमी एक सर्वंट से बहुत प्यार करता था और उसे लेकर यहाँ से दूर भाग रहा था हॉंग उसका पीछा करता है फिर से बैलेस में लेकर आया किंग से धूगा करने की सजा डारेक्ली मोथ है जो भाग गया था ये हॉंग का फ्रेंड है हॉंग ने किंग से कहा इपलीज उसे इस तरह के से कोई भी पनिश्मेंट मत देना किंग ये था और हॉंग से प्यार करता है इसी वज़े से उसका सब कुछ कहना मान लेता है पैलेस में आकर हॉंग ने डिकलेर किया क्या हमारे फ्रेंड को कोई भी मारेगा नहीं यहाब और उसका दूसरा फ्रेंड जिसका नामे नो तक इसे इसे प्रॉल्म होती है वो गहता है सजा सजा होती है किंग के कानों में खुसपुस करकर उसके डिसीजन बदलना बन कर दो उस पर बहुत ही गुस्ता था किंग और हॉंग जब अकेले थे तो किंग हॉंग से बुच्छता है तुम भी तो बहुत सालों से मेरे साथ हो क्या अगर तुमें ओपरजिणिटी मिलती तुम भी किसी के साथ भाग जाते है होंग एता है ऐसा कभी भी नहीं हो करो इसके बाद King से मिलने के लिए Queen आई वो कहती है Emperor यहाँ पर आने वाला है यानि कि King के ऊपर किसी और कराज है Emperor आने पर Question करेगा कि King को अब तक कोई भी संग नहीं अगर ऐसा हुआ तो King को बदल दिया जाएगा इस प्रॉल्म को solve करने के लिए किंग के बास अब तक कोई भी option नहीं है क्वीन जब बाहर आई तो हंग से बात करती है कहती है जादा किंग के करीब मद रहा करो तुम बर भी लोग शक ले सकते है क्वीन को किंग और हंग के बारे में सब कुछ पता था अगली दिन किंग और क्वीन ये बार घुमने के लिए आई होए थे वो जब क्वीन से first time मिला था तो उसने क्वीन को बहुत ही beautiful सा necklace दिया था वो आज भी पहन रही है किंग को ये बहुत अच्छ लगता है गयता है तुमने मेरे लिए गाना गया था आज भी गाना गाओ क्वीन भी beautiful सा sing करती है तब इन पर हमला हो गया इस हमले में हॉंग किंग को protect करता है पर किंग injure हो गया इनका सेनापती हॉंग पर बहुत ज़ादा गुस्ता हो गया गयता है तुम्हारा जॉब है किंग को protect करना किंग जखमी हालत में था पर फिर भी कहता है कि हॉंग नहीं होता तो मेरी death हो जाती हॉंग को बहुत पुरा लगा हॉंग ने इस incident को investigate किया उसे पता चला कि उसके पैलेस के कुछ लोग इसके पीछे थे और वो बहुत ज़ादा powerful है क्योंकि वो directly emperor के लिए काम करते है इन सब का मिलकर king बदलने का plan है जब तक हॉंग 100% sure नहीं तब तक कुछ भी कर नहीं सकता इसके बाद emperor आया king को कोई भे बेटा नहीं तो किसी और को king करने वाले थे पर queen कहती है अब तक king young है नहीं कभी भी बेटा हो सकता है राद में इसी issue को लेकर queen king के पास आये थी वो गयती है हम pretend करेंगे कि एक साथ सोय थे king कहता है हमारे पास और एक option है वो हॉंग पर trust करता है और हॉंग queen के साथ intimate हो सकता है अगली राद सब arrangement किया गया हॉंग ने queen के साथ intimate होने के कोशिश की पर वो बात कर नहीं पाया अगली दिन ये बात king को बता देता है king कहता है तुम्हारे पास और दो जांस है अब सही से करना हॉंग ने पुछा कि आपने मुझे क्यों जूस किया king कहता है तुमसे अच्छा और कोई हो नहीं सकता रात में जाकर फिर वो queen के साथ intimate हो जाता है king इन्हें intimate होता देख रहा था अगली दिन king ने हॉंग से पुछा किसी लड़की के साथ होना कैसा था हॉंग कहता है मैं सिर्फ अपनी duty कम्पलीट कर रहा था ये सब weird है तो उसने कहा कि आप पर जो हमला हुआ था उसे investigation करने के लिए मैं कहीं दूर जा रहा हू हॉंग ने अपने आपको distract करने की कोशिश्टों की वो उससे queen की याद आ रही थी और रात में सो भी नहीं पाता बहुत दिन हो चुके पर फिर भी वो आपस नहीं आया king उसके लिए वरीड था तो अपने कुछ आदमियों को भेज देता है जो भी attack हुआ उसमें queen का necklace टूट गया था उसी तरीगी का necklace हॉंग ने इस town में देखा तो queen के लिए बाय कर लेता है king के आदमियों से फिर से घर ले जाने के लिए आये पर फिर भी वो ready नहीं था रात में उसे पता चला कि queen की तबियत जरा खराब है वो फिर तुरंट palace आ जाता है king queen को देखने के लिए गया था वो कहता है क्या तूम pregnant हो queen कहती कि ऐसा कुछ भी नहीं वो सिर्व जरा बिमार थी king जब भी बिमार बढ़ता था तो हॉंग उसे special drink देता है king ने अपने लोगों से कहा कि वही drink queen को दीजिए वो गहता है हॉंग ने सुबाए queen को दिया था king surprise हो गया कि हॉंग उसके पीछे queen से मिल रहा है रात में हॉंग से बात करता है कहता है तुम्हारा drink लेकर queen के पास जाओ हॉंग ने उसे सच बताया नहीं वो कहता है कि royal servant ये सब कुछ सही से कर लेंगे अगली दिन king ने queen और हॉंग को बुलाया कहता है queen की दबियत last time बहुत ही बिगड गई थी अब थोड़े time तक इन दोनों को gap देना है यहाँ पर हम देख सकते हैं कि queen और हॉंग में attraction हो चुका था वो उसे मिलने के लिए कहा उसने जो नेकलेस लाया है उसे दे देता है रात में king को बेटा हो इसके लिए palace में एक बड़ा सा fist था queen की दासी आकर हॉंग से बात करती है लेबररे में हॉंग को queen से मिलना है यह दोनों मिले और वही intimate हो गए queen ने हॉंग को एक hanker jip दिया कहा किसे हमेशा अपने पास रखना अगली दिने फिर से उसे यही मिलने वाली है किंग को बड़ा जला कि उस पर जिसने हमला किया था उसका मिनिस्टर है तो आज रात उस पर नजर रखने के लिए हॉंग को भीज दिया जाता है हॉंग को एक्चुल में queen से मिलना था पर वो आज रात मिलनी पाया अगली दिन queen का ब्रदर यहां आया है वो कुछ दिनों के लिए queen को अपने घर लेकर जाना चाता था किंग भी कहता है इसका अच्छे से खैल रखना किंग के पास एक बहुत यह अच्छा सा हॉर्स आया यह हॉर्स वो हॉंग को गिफ्ट देने वाला था वो हॉंग का गारडन में आने के लिए वेट करता है पर हॉंग अग queen के बास था वो उसके साथ intimate हो रहा था किंग ने उसका बहुत वेट किया रात हो गी पर फिर भी हॉंग वापस नहीं आया अग queen थोड़ी दिनों के लिए बाहर जाएगी तो यह मिल नहीं पाएंगे तो उसने हॉंग को drink ओफर किया वो कहती है तुम हमेशा king के साथ रहते थे मैं बहुत ही jealous हो जाती थी queen ने हॉंग के लिए special rice cake भी बनवाय हुआ है यह दोनों आज बहुत ही sad थे एक दुसरे को like तो करते पर कभी भी एक साथ हो नहीं सकते रात में हॉंग बहुत ही late वापस आया तो king उसे बुछता है तुम कर कह रहे थे हॉंग ने कहा कि मैं लैबरी में था battle के बारे में एक book पढ़ रहा था king ने इस book के बारे में सब कुछ detail पूछे पर हॉंग ready था उसने सब कुछ सही सही बता दिया king कहता है अगर तुम्हें battle के बारे में इतना सब कुछ पता है तो मुझसे लड़ो मुझे king की तरह मत समझना सही से लड़ना फिर ये दोनों sword fight करते है इसमें हॉंग king पर war कर नहीं पाया king कहता है तलवार चलाने में soul लगती है कोई technique नहीं उसे समझ गया था कि उस पर cheat कर रहा है उसे loyalty दिखाने के लिए कहता है निकसिन में हम देखते है palace के कुछ लोग जो king की खेलाफ है इनकी meeting जल रही थी इन्होंने decide कि king को overthrown करने के बाद वो queen के brother को king बनाएंगे इस meeting में queen का brother भी था king को already इस सब लोगों के बारे में पता है पर queen की brother के बारे में पता नहीं था वो हॉंग को भेशता है और minister लोगों पर यह हमला करते है इनसे सब कुछ पूछा गया तो इन्हें queen के brother के बारे में पता चला king इस बात से बहुत ही गुस्सा हो जाता है कहता है palace में एक फिस्ट दो जो भी traitor है इन सब को बुलाएंगे और वहाँ मार डालेंगे सिर्ख queen का brother यहां नहीं होगा उसे जाकर उसके घर में मारेंगे ब्रदर को मारने का order यह हॉंग को दिया गया हॉंग बेचारा बहुत ही tension में था वी queen के brother को कैसे मार सकता है palace में फिस्ट हुआ और king ने सब लोगों को मार डाला हॉंग queen के brother के बास दो गया पर उसने उसे छोड़ दिया कहा कि हमेशा के लिए यहां से दूर चले जाओ king smart है उसने अल्रेडी अपने लोगों को बता दिया था कि अगर हॉंग ने ऐसा कुछ किया तो वो जाकर queen के brother को मार डालेंगे वो king को दिखाने के लिए टारेक लिए उसका सर ही निकाल लाते है queen घर पर वापस आ गयी थी रात में वो और हॉंग फिर से मिले उससे बुछती है क्या तुमने मेरे brother को मार डाला हॉंग कहता है मैंने उसे जाने दिया नेक्स डे king ने फिर से हॉंग और queen को बुला हुआ था वो कहता है अब हम फिर से intimate होना start करेंगे पर इस बार हॉंग queen के साथ intimate नहीं होगा किसी और को भीजेगा queen इससे अब से ठोके वो कहती है तुम ऐसा कैसे कर सकते हो ये मेरा आपमान है king कहता है कि तुम दोनों को पता नहीं कि मैंने decision क्यों लिया है यानि कि उसने उन्हें पता दिया कि उसे सब कुछ पता है राद में queen ने हॉंग को बुला है कहती है हम यहाँ से भाग चलते हम कहीं भी रह सकते हॉंग ने जो भी किया था इसको उसे पच्टाव हुआ वो कहता है अब से मैं सिर्फ king के साथ ही रहूँगा वो king के पास है उसे apologize करता है कहता है कि मैं death deserve करता हू मैंने जो भी किया यह बहुत ही गलत था अगर आपको लगे तो मुझे मार डाली है king कुछ भी नहीं बोलता और वहाँ से चला जाता है हॉंग अपने घुटनों पर ही उसी garden में बैठा रहा इसे ही एक दो दिन गुजर गए किंग फिर हॉंग को बुला कर कहता है यह जाओ और border पर सवर करो जब तुम वापस आओगे तब हम देखेंगे हॉंग के rejection के बाद क्विन बहुत ही ज़्यादा upset थी उसने restart कर suicide करने की खूशिश की अब इस सब चीजों को थोड़े दिन कुजर चुके है किंग और हॉंग फिर से बहले की तरह फ्रेंड बने है एक दिन हॉंग को क्विन ने फिर से मिलने के लिए बुला है कहा कि सिर्फ एक बार मिलने के लिए आ जाओ हॉंग किंग के साथ ही सो रहा था रात में उटकर चला जाता है Queen उसे कहती है कि मैं pregnant हो अगर किसी को भी पता चला तो King उसे मार डालेगा Hong कहता है कि ऐसा कुछ भी नहीं होगा वो इस child को welcome करेगा सब कुछ ठीक हो जाएगा वो वहाँ से जा रहा था पर Queen रोग कर उसे गले लगा लेती है ये दोनों फिर intimate होने लग गए King ने notice किया कि Hong उसके पास नहीं तुसे ढूरने के लिए लेबरेजर में आ जाता है इन दोनों को उसने intimate होता देख लिया King बहुत ही गुसा हो गया Hong से जाता है तुमने मुझसे कहा था ये सब कुछ फिर से नहीं होगा Queen कहती कि सब कुछ मेरी गलती है मैंने उसे seduce किया था Hong ने कहा कि ऐसा नहीं मैं उसे प्यार करने लग गया हूँ इसलिए सब कुछ हुआ प्यार के बारे में सुनकर King और भी जादा गुसा हो जाता है उसने Hong के private part को cut कर देने का order दिया बाद में King को Queen की pregnancy के बारे में पता चला वो अपने आदमी से बुच्छता है कि ये बात किसी को भी पता ना चले वो बेटा मेरा हो इसके लिए क्या करना चाहिए अब जिसको भी पता है इस सब को ए मार डालेंगे King Hong को मार नहीं सकता तो रात में उसे मिलने के लिए आया वो उसे कहता है जैसे चीज़े पहले थी वैसे सब कुछ हो सकता है अगर तुम फिर से मेरे पास वापस आ जाओ और Hong ने इसके बारे में कुछ भी नहीं कहा Queen को जब पता चला कि King उसके child को accept करेगा तो उसे पता है Queen भी आगे चली गई है Hong फिर इसके लिए मान जाता है घर से बहुत दूर जाने के बाद उसे पता चला Queen ने सिर्फ उसे safe करने के लिए जूट कहा था King को पता चला कि Queen ने सब कुछ किया है तो उसे बुला लेता है उसने कहा कि अगर तुमने मुझे बताया नहीं कि Hong कहा है तो बहुत बुरा होगा Queen कहती कि मुझे मार डालो पर फिर भी मैं तुमें नहीं बताऊंगी King कहता है कि इतनी आसानी से नहीं मैं बदला लूँगा तुमारे बेटे को एक ट्रेटर के बेटे के तरह बढ़ा करूंगा तुम हमेशा दडबती रहोगी Queen फिर भी कुछ भी नहीं बताती Hong से रहा नहीं जाता वो Queen को लेने के लिए पैलेस में आ रहा था Queen के लोग कहते है तुम उसे अब satisfy कर नहीं सकते जाकर क्या फायदा फिर भी Hong वहाँ से निकल गया King के आदमियों ने इनकी जगे को ढोन लिया था इस सब लोगों को मार डालते Hong आगे चला गया तो बच जाता है बाद में Hong ने रेलाइस किया कि अगर ओ फिर से पैलेस में गया तो सब कुछ चीज़े सिर्फ कॉंपलिकेट करेगा वो आपस आया पर देखा King के आदमियों ने Queen के सब लोग को मार डाला था अब उसे लगा Queen को बचाना पड़ेगा वो वहाँ सेफ नहीं वो उसे बचाने के लिए जल्दी से निकल बढ़ता है Queen के साथ मेलकर Hong को बचाने के लिए पैलेस के जिन भी लोगों ने हेल्प की थी King ने उन सब लोगों को मार डाला उनके सब ये पैलेस के सामने लटका दिये Hong का फ्रेंड भी इसमें था ये सब देखकर Hong बहुत रोता है रात में Hong पैलेस में खुझ गया उसे जिसने भी रेजिस्ट के उन सब को मार डालता है Finally King के बास आ गया उसने का तुमारी स्वार्ड उठाओ मैं तुम्हें फाइटिंग का चांस देना चाता हू ये दोनों फिर बहुत फाइट करते है King गहता है क्या तुम्हें सचूश में लगता है तुम्हें हरा सकते हो Hong ने का कि मेरे पास खोने के लिए खुझ भी नहीं King पूछता है क्या प्यार इतना ज़्यादा इंपोर्टन था Hong ने का तुम्हारी वज़े से मुझे प्यार हुआ मैं बहुत ग्रेटफुल हू ये दोनों बहुत लड़े King ने Hong को इंजोर कर दिया था King उसे फिरसे एक चांस देता है कहता है अपनी तलवार नीचे फिक दो मैं दुम्हें जीने दूँगा Hong इसके लिए नहीं मानता इस फाइट में ये दोनों एक दुसरे को मार डालते है मरते मरते King ने पूछा क्या कभी तुमने उसे प्यार किया था Hong कहता है कि कभी नहीं Hong अभी भी थोड़ा सा जिन्दा है King के आदमी उसे मार डालते है इसी तरीके से मूवी एंड हो जाती है King ने अपने राज को बढ़ाने के लिए एक गलत रस्ता चूस किया जो से सही लग रहा था Hong ने भी रियलाइज नहीं किया पर उसे क्विन से प्यार हो गया उसी के लिए फाइनल उसे जान दीनी पड़ी King भी Hong से बहुत प्यार करता था पर हमेशा उसे बिट्रेल ही मिला ये ट्राइजिक टेल एक अदम हो जाती है अगर आपको वीडियो अचा लगा तो प्लीज इसे लाइक कर दीजेगा मैं बहुत सारी मूवीज लिकर आते रहता हूँ तो प्लीज इस चानल को सबस्क्राइब कर दीजे और बेल नोटिवेशन आइकोन दाओने मत भूलेगा हम फिर से मिलेंगे और एक निमीवी के साथ तब तक लिए थैंक्यो और आप अपने आपका खैल रखिये